देखो, इंडिया में अगर Marital Rape कभी होता है, जो कि बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, तो उसके लिए कोई भी सज़ा नहीं है। मतलब अगर कोई Marital Rape करता है तो उसका कोई भी सज़ा का प्रावधान इंडिया में नहीं है। Marital Rape क्या होता है? अगर किसी लड़की की शादी हो जाती है, ठीक है, शादी के बाद ज़रूरी नहीं है कि उसकी इच्छा हो संबंध बनाने की, ठीक है, मैं क्लियर बता रही हूँ। लेकिन क्या होता है कि कई बार उनके साथ ज़बरदस्ती की जाती है, शादी के नाम पर उनसे उनके साथ ज़बरदस्ती की जाती है। ऐसा लगता है कि वो प्राइवेट प्रॉपर्टी बन चुकी है, उनके साथ जो चाहे वो किया जाएगा, ठीक है, बट ये बिल्कुल भी सही नहीं है। इस Marital Rape का शिकार इंडिया में बहुत सी लड़कियाँ हैं। कई लोग सामने आके बताते भी हैं, कई लोग नहीं बताते हैं। जो नहीं बताते हैं इसका ये मतलब नहीं है कि उनके साथ होता नहीं है, ठीक है, लेकिन इसको लेकर कोई भी सज़ा नहीं है इंडिया में। तो एक तरह से इसको Marital Rape क्यों कहा जा रहा है? शादी के बाद रेप हो रहा है, अगर औरत का कंसेंट नहीं है, अगर औरत मना कर रही है, फिर भी ज़बरदस्ती उसके साथ ये सब हो रहा है शादी के नाम पर कि तुम मेरी बीवी हो, मैं जो चाहे वो कर सकता हूँ, तो ये एक तरह का रेप ही हुआ, इसीलिए इसको Marital Rape कहते हैं, ठीक है। और क्योंकि इसमें सज़ा का कोई प्रावधान नहीं है तो औरतें अगर पुलिस स्टेशन जाके बोलती भी हैं तो किस धारा के तहत उन पर केस रजिस्टर किया जाएगा, उनके हस्बैंड्स पर कोई धारा ही नहीं लगाई जा सकती है ना। देखो, इंडिया में जो IPC section 375 है उसमें एक एक्सेप्शन दिया गया है कि स्पाउसेस जो हैं वो अगर Marital Rape करते हैं, उनके बीच में अगर संबंध बनते हैं, तो बीवी जो है वो आकर ये नहीं बोल सकती कि मेरे हस्बैंड ने मेरे साथ रेप किया है, ठीक है। मतलब Marital Rape को लेकर कोई भी प्रावधान नहीं है हमारे IPC सेक्शंस में भी, ठीक है। इसका सीधा मतलब यही है कि औरतों का कंसेंट नहीं लिया जाता है, औरतों की सहमति हो चाहे ना हो, अगर Marital Rape उनके साथ हो रहा है तो वो होता ही रहेगा, क्योंकि इसमें फैमिली मेम्बर्स भी साथ नहीं देते हैं। अगर फैमिली में भी जाकर कोई लड़की बताना चाहे कि मेरे साथ ये हो रहा है तो घर वाले भी यही बोलते हैं, हाँ शादी हुई है तो होगा ही, ठीक है। जो क्लियर बातें हैं वही मैं कह रही हूँ, ये सही में होता है और आज बहुत सारी लड़कियाँ इसकी शिकार हैं। तो इसीलिए फिर से जो दिल्ली हाई कोर्ट है वहाँ पर इसकी सुनवाई चल रही है। अभी कई सारे जो हमारे नेता हैं उन्होंने ट्वीट किया, उन्होंने इस बारे में चर्चा करी, लेकिन इसका कोई भी समाधान अभी तक तो नहीं निकला है। वुमेन कमीशन भी इसकी मांग कर रहे हैं कि इसको बैन किया जाए, है ना। इसका जो एक्सेप्शन है 375 सेक्शन जो है, IPC सेक्शन 375 जो है, उसमें ये जो एक्सेप्शन है इसको हटा दिया जाए ताकि Marital Rape को भी अपराध के दायरे में शामिल किया जा सके, ठीक है। पिछली साल जब केरल हाईकोर्ट में सुनवाई चल रही थी तो केरल हाईकोर्ट ने अपनी एक कमेंट करी थी, उसमें ये बोला था इंडिया में Marital Rape के लिए सज़ा का प्रावधान नहीं है, लेकिन इसके बावजूद ये तलाक का आधार हो सकता है। मतलब महिलाएँ इस बेसिस पे तलाक ले सकती हैं कि मेरे साथ Marital Rape हो रहा है, लेकिन इसके लिए सज़ा नहीं दी जाएगी हस्बैंड को, ठीक है। ये कह रहा है केरला हाईकोर्ट ने ये बोला था।
2017 में भी Marital Rape को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट में सुनवाई हुई थी। उस टाइम पे हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये बोला था कि Marital Rape को अपराध घोषित नहीं किया जा सकता, अगर ऐसा हो गया तो शादी जैसा जो पवित्र बंधन है वो अस्थिर हो जाएगा, ठीक है। ये कहा था कि पतियों को सताने के लिए, हस्बैंड्स को परेशान करने के लिए ये एक बहुत ही ईजी तरीका हो जाएगा। वाइफ्स जाएंगी और कंप्लेंट करेंगी कि हमारे हस्बैंड ने हमारे साथ रेप किया है, वैवाहिक बलात्कार किया है, और इसके तौर पर हस्बैंड्स को ईजिली सज़ा दिया जा सकता है। देखो, जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का डेटा आता है तो national family health survey data five five का जो डेटा आया था उसके हिसाब से हमारे India में अभी भी 29% से ज़्यादा ऐसी औरतें हैं जो हस्बैंड की शारीरिक हिंसा का सामना करती हैं, जिनके साथ Marital Rape होता है। 29% से ज़्यादा मतलब आप समझ सकते हो 100 में 29 से भी ज़्यादा, ठीक है। ग्रामीण इलाके जो हैं और शहरी इलाके जो हैं उसमें अंतर और ज़्यादा है। गांव में 32% लोगों के साथ ये होता है और शहर में 24% लोगों के साथ ये होता है। अब देखो, रेप कब माना जाएगा? किसी भी औरत के साथ अगर शारीरिक संबंध बनता है तो उसको बलात्कार कब माना जाएगा? इसका जो प्रावधान है वो IPC की धारा 375 में है, IPC section 375 में। इसमें छह ऐसे कंडीशंस हैं जिनके बारे में बताया गया है। अगर किसी महिला की इच्छा के बिना संबंध बनाए गए हो, महिला की सहमति के बिना संबंध बनाए गए हो, अगर महिला को मौत या नुकसान पहुंचाने के लिए या किसी और चीज़ का डर दिखाकर उनके साथ शारीरिक संबंध बनाए गए हो, अगर किसी महिला से शादी का झांसा देकर संबंध बनाए गए हो, जो अभी बहुत ज़्यादा हो रहा है, लिव इन रिलेशनशिप्स में ये सबसे ज़्यादा हो रहा है। उसके बाद संबंध तब बनाए गए हो जब किसी महिला की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है या उसको कोई नशीली चीज़ खिलाई गई हो या फिर महिला सहमति देने के नतीजों को समझने की स्थिति में नहीं हो। और 16 साल, ध्यान रखना, 16 साल से कम उम्र की महिला से संबंध बनाए गए हो, फिर भले ही उसकी मर्ज़ी हो चाहे नहीं हो, आप 16 साल से कम उम्र की महिला के साथ, मतलब बच्ची के साथ संबंध नहीं बना सकते। सेक्शन 375 में एक एक्सेप्शन है जिस कारण से Marital Rape को अपराध नहीं माना जाता है India में। सेक्शन 375 में प्रावधान है कि अगर पत्नी नाबालिग है तो पुरुष का उसके साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स रेप नहीं माना जाएगा। समझ रहे हो, अगर नाबालिग है तो भी नहीं माना जाएगा शादी होने के। लेकिन ध्यान से सुनना, इसके लिए पत्नी की जो उम्र है वो 12 साल से कम होनी चाहिए। इसके तहत अगर पति 12 साल से छोटी पत्नी के साथ रेप करता है, संबंध बनाता है, तो उस पर जुर्माना लगेगा या 2 साल की कैद होगी या फिर दोनों ही सज़ाएं उसको दी जा सकती है। बहुत ही छोटी सज़ा है, ठीक है। 12 साल से कम उम्र की जो लड़की होती है, अभी भी बाल विवाह काफ़ी जगहों में बहुत कम हो गया है, लेकिन चोरी छुपे शायद बहुत लोग करवा देते होंगे, मुझे पता नहीं है। लेकिन फिर भी अगर 12 साल से छोटी उम्र की पत्नी है, उसके साथ अगर इंटरकोर्स हो रहा है, उसके साथ अगर संबंध बनाने की कोशिश हो रही है, तो उस पर आप देखो कितनी कम सज़ा है, 2 साल की कैद या फिर जुर्माना लगेगा या फिर दोनों होगा। दो साल की कैद से होता क्या है, आदमी जाता है और छूट के आ जाता है, ठीक है। लेकिन इंडिया में कुछ ऐसे कानून हैं जो कुछ हद तक महिलाओं को इन चीज़ों से बचा लेता है, जैसे डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005, इसको लाया ही इसलिए गया था कि घर के अंदर महिलाओं के साथ जो यौन शोषण होता है, जो संबंध बनाए जाते हैं, ये कानून महिलाओं को घर में यौन शोषण से प्रोटेक्शन देता है, ठीक है। हिंदू मैरिज एक्ट जो है, इसमें भी पति और पत्नी की कुछ जिम्मेदारियों को तय किया गया है। इसमें प्रावधान है कि सेक्स के लिए इनकार करना, ध्यान से सुनो, सेक्स के लिए अगर कोई मना करता है तो ये क्रूरता है और इसके आधार पर भी तलाक लिया जा सकता है, ठीक है। अक्टूबर 2017 को सुप्रीम कोर्ट ने एक मामले में फैसला दिया था जिसमें उन्होंने बोला था कि 18 साल से कम उम्र की पत्नी के साथ शारीरिक संबंध बनाना एक अपराध है और इसे रेप माना जा सकता है। कोर्ट ने यह भी बोला था कि इसके लिए नाबालिग पत्नी एक साल के अंदर शिकायत दर्ज कर सकती है। कई सारे इंडिया में तो नहीं बट कई सारे ऐसे कंट्रीज़ हैं जहां पर Marital Rape के लिए कानून बनाए गए हैं। पहला जो देश था जिसने Marital Rape को Criminalize किया था, जहां पर Marital Rape क्राइम था, वो था यूएसएसआर, जो अब टूट के अलग हो चुका है। 1922 में ये पहला ऐसा कंट्री था दुनिया भर का जिसने Marital Rape को Criminalize किया था। मतलब अगर वहाँ पर किसी के साथ Marital Rape होता है तो वो अगर केस करती है तो सज़ा का प्रावधान था उसमें। दुनिया भर में अगर आप देखोगे, progress of world women nine two thousand nineteen twenty की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें ये बताया गया था 185 देशों में सिर्फ 75 ऐसे देश हैं दुनिया भर में जहां Marital Rape को लेकर कानून है। बाकी के 108 में से 74 देश ऐसे हैं जहां महिलाओं को अपने पति के खिलाफ रेप की शिकायत करने का अधिकार है, ठीक है, है। वहीं भारत समेत 34 देश ऐसे हैं जहां Marital Rape को लेकर कोई कानून ही नहीं है। मतलब इंडिया में इसीलिए बहुत ज़्यादा मांग उठ रही है कि अब इसके लिए कानून बनाया जाए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। लोग भले ही आगे आके आपको ना बताएं, क्या बताएंगे कि मेरे साथ घर में मेरा हस्बैंड रेप कर रहा है, तो इस पर तो लोग हंसे हंसते ही हैं, है ना, बोलते हैं कि हाँ तो शादी हुई है तो संबंध तो बनाना पड़ेगा, बट ये कोई ज़रूरी नहीं है कि शादी हुई है तो संबंध बनाना ही पड़े। एक बार अच्छे से अपने पति को जान लो, समझ लो, ये भी इसके लिए भी समय देना चाहिए। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हस्बैंड ज़बरदस्ती करते हैं, प्राइवेट प्रॉपर्टी समझ लेते हैं। तो बिल्कुल मैं तो पूरी तरह से सहमत हूँ कि इसके लिए कानून बनना चाहिए। अब देखो आगे क्या होता है, सुनवाई तो चल ही रही है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। I hope आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा current affairs अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई भी डाउट या कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.